इस वीडियो में आपके साथ शेर करने वाली हूँ रेइनबो आई मेकप तो या गाइस विदाउट फिस्टिंग एनिंग टाइम लेट्स गेट स्टी एर टीडी सबसे पहले सेलो टेप अपलाए कर ले सेलो टेप आप इस तरीके से अपलाए करें अपने आई कॉर्नर से लेक अपलाइ कर ले अपने आई में आई बशा करेंगे एमे पर ऑफिसेयर अपणी ओफॉर अपने आउजिक एक लाइन इसेसे क्रीयिद rays और आपको एक गल्कन suisलर को अपलाए को अबर इस उतना ही आयलेड पर अपलाई करना है जो आप चलर निकल के नहीं आएगा जब आप लायट कलर का अपलाई करेंगे is के उसके ऊपर जो का लर है रैड ब्लू गरीन जो भी वह कलर पुरा है अच्छे तरीके से निकल के आएगा अब एकदम corner पे मैं सरिफ और सिरिफ dark red color apply करूंगे. इन तरीके से दोनों तरफ आई corner के apply कर ले. उसके बाद मैं apply करूंगी orange color. और आपको बस orange color को वहीं पे place कर देना है, बस इस तरीके से रग देना है. Corner में apply कर रही हूं मैं yellow color. अब थोड़ा सा और भी आप आई कॉर्णर मुझे यहाँ पर क्रियेट करना है त्सवाइ मैंने थोड़ा सा और कंसिलर अपलाए कर रही हूँ और पूरा एक क्लीन ब्रश लेके हलका सा जो मेरा क्रीस लाइन है वहाँ पर मैं ब्लैंड कर लूँगी उसके बाद यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक शिमरी आईशेडो और जो कट क्रीस बोलते हैं जहां तक मैंने अपलाए किया है अपने आयलेड पे आईशेडो बस वहाँ पर मैं यह कट क्रीस पे शिमरी आईशेडो अपलाए कर दूँगी अब यह वाला शिंबरी ऐशेडों मुझे थोड़ा लाइट लगा आजिस लाइक मैं शूट कर रही हूँ, मैं टिक टॉक वीडियो बराती हूँ इस वज़सी यहां पर मैं सिल्वर कलर का शिंबरी ऐशेडो ली बट आपको मैं यही सजेस्स करूंगी कि आप लाइट कलर का कोई भी शिंबरी ऐशेडों वह ज्यादा डिसेंट दिखेगा अगर आप मेकप करके कहीं बहार जाते हैं तो फॉर शूट कैमरा के सामने थोड़ा सा और ज्यादा ब्राइट रहता तो अच्छा दिखता है अब यहां ने यूज किया यहां पर सिल्वर कलर का शिंबरी ऐशेडों अब हमेशा ध्यान रखिए कि ऊपर की तिरफ देखते हुए अपलाय करें अब यहां पर मैं कॉर्णर में ग्रीन अपलाय कर रही हूं विद पॉइंट ब्रश के की नीचे का थोड़ा सा डीटेलिंग करना पड़ता है उसके बाद मैं लाइट ब्लू कलर ले रही हूं अज यू नो कि मैं यहां पर रेंबो आईशेडों बना रही हूं सारे जितने भी कलर है आईशेडों पैलट के वह सब मैं यूज करने वाली हूं आप अपने साले टेप को हटा दी क्योंकि अब जो आई कॉर्णर है उसको मर्च करना है वहां पर मैं यूज कर रही हूं पिंग कलर क्योंकि रेड से काफी सिमिलर है वह और आई कॉर्णर पे काफी अच्छा दीखेगा उसके बाद मैं वालेट कलर अपलाय करी हूं अच्छी तरीके से सारे कलर के आईशेडों लगाने के बाद अपलाय करी हूं अगेन मैं अपने ब्लाक आईलेंडर से अपलाय कर लोंगी सिर्फिक डीटेल देने के लिए अफ्टर अपलाय मस्कारा और डेफिनेटल मैं रेकमेंड करूंगी फेक आईलेशेस के कि वह आपके आई को बहुत ही अच्छा लुक देगा अच्छा लुक दिए अच्छा लुक अच्छा लुक देखता है आपको यह पसंद आया होगा और कर दो पसंद था यह सिर्जाएव कर दे आदि कर दे मेशिफ अग्राफ में तर बहला है था तो दो किलिक एप सब्सक्राइब उस कंडिक कर अप्सक्राइब इस क्लिक अच्छारीब सब्सक्राइब इस फुरुट नुट ख़ती गंतेदी दे तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ पैंटी लाइनर के बारे में जैसे कि बहुत लोगों को वर्जाइनर डिस्चार्ज होता है उसकी वज़र से उनकी जो पैंटी होती है वो पूरी वैट हो जाती है बार बार वाश्रूम जाना पड़ता है क्लीन करने के लिए तो आप य तरी के से अब्सर्ब कर लेता है इसके साथी बहुत लोगों को यूरीन लिकेज की प्रॉब्लम होती है तो भी इसमें भी आप ये पैंटी लाइनर यूज कर सकते हैं साथी अनेक्सपेक्टेड पीरिट्स कभी भी आ जाते हैं तो वो स्टेन से आप बच सकते हैं मतलब तो यू कि अनके बिश्च डियू आप यह बहुत ही थिन होता है जै कार बाद के पैंड़ आप दिन होता है आप अ रहेवी न स्वेटितान होता है न स्टी यू स्ट्या को अड़ शाये घ्यागा अर जाट वैं देगड लिजवा धर अन की लिडियो मैं एल बाद मैं